Hello everyone, welcome back to my channel Colourful Threadz. तो लेके आई हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही खूबसूरत और प्यारी सी एक बेबी girls top की डिज़ाइन। बहुत ही खूबसूरत सा पैटर्न है। ये वीडियो का part 2 है, part 1 ऑलरेडी अपलोडेड है। आज के वीडियो में मैं आपको इसकी स्लीव, इसका नेक, बाकी इसकी जो फिनिशिंग वर्क है वो मैं बताने वाली हूँ। लेकिन इस वीडियो में भी मैं आपको बता देती हूँ कि ये किस साइज़ के लिए बना है, जिसे आप अगर बनाना चाहें तो part 1 का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां से जाके आप इस, इस पूरे, अ, sweater को, इस पूरे top को बना सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत सा top बन के रेडी हुआ है। तो पहले मैं इसे खोल के दिखाती हूँ। सो, ये जो मैंने top बनाया हुआ है ये बहुत ही खूबसूरत इसकी डिज़ाइन है और ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो था जो कि मैंने part 1 में भी बताया था। ये डिज़ाइन मुझे, आ, रिक्वेस्ट भेजी गई थी, सो मैंने इसे बनाया है। लेकिन थोड़ा सा मैंने इसे बहुत ही खूबसूरत सा लुक, थोड़ा पार्टी वियर लुक देने के लिए मोतियों को यूज़ किया है। यहाँ पे मैंने कुछ, अ, फोर एम एम की मोतियाँ हैं जिन्हें ऊपर से टक किया है, तो अगर आप लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं इन्हें धागा आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। सो ये धागे से मैंने इसे ऊपर से लगाया है और इस तरह से लगाया है जिससे कि पूरी पूरी लाइन आप देख रहे हैं ना, यहाँ से पूरा स-, अ, इसका एक अलग ही पैटर्न बन के रेडी हुआ है। आप चाहें तो पूरे में भी लगा सकते हैं। और स्लीव मैंने इसकी दो कलर में बनाई हुई है। स्लीव अलग से बना के इसमें जोड़ी नहीं गई है, बल्कि यहीं से स्लीव इसकी बनी है। ऊपर जा-, जो आर्म होल की कटिंग थी इसी से मैंने, अ, स्लीव को बनाया हुआ है। और स्लीव का जो बॉर्डर है वो भी परफेक्ट ग्रिप, ग्रिपिंग वाला है, जिससे कि, आ, बच्चों को प्रॉब्लम ना हो। अक्सर करके बड़ी स्लीव होती है, आगे आ जाती है, तो आप जितनी भी बड़ी स्लीव बना, बनाए, इस तरह का बॉर्डर बना दे तो वो रिस्ट पर ही रहेगी, आगे नहीं आएगी। अ, लंबाई इसकी top के अकॉर्डिंग है। सो अगर आप जीन्स वगैरह पे इसे कैरी करवाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। राउंड नेक बनाया है, रे-, नेक भी आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट बना हुआ है एंड हेड में भी इजीली चला जाएगा। सो चलिए पहले मैं आपको इसका मेजरमेंट बता देती हूँ कि कि, किस साइज के लिए ये पूरा सेट बना हुआ है। तो ये जो मैंने बनाया है यहाँ पे आप देख सकते हैं बारह, अ, साढ़े बारह इसका जो मेरा chest size है वो साढ़े बारह आ रहा है। मीन्स अराउंड अगर 25 के आसपास भी चेस्ट है, आ, तो 24 है, 25 है, तो, आ, उतने बड़े बेबी को ये आराम से आ जाएगा। तो I think ये, आ, 8 साल के बच्चे तक को इजीली आएगा। और लंबाई मैंने इसकी 19 रखी है, तो लंबाई तो आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। ये देखिएगा नाइनटीन, आ, नाइनटीन एंड हाफ के आसपास इसकी लंबाई है। नीचे भी बहुत ही खूबसूरत सा बॉर्डर बना हुआ है। सो लेंथ आपको कितनी रखनी है, अगर आप ज़्यादा लंबा भी बनाना चाहते हैं वो आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। करना इसमें आपको कुछ भी नहीं है, सिर्फ चेस्ट का मेजरमेंट लेना है।
और नौ के मल्टीपल में चेन बनाते हुए इस डिज़ाइन को शुरू करना है। बस इतना ही इसमें है, बाकी इसमें कोई भी ऐसा काम नहीं है जो आपको कहीं से भी डिफ़िकल्ट लगे। बाकी चीज़ें मैंने वीडियो में पूरी बताई हुई है तो बिना स्किप किए हुए पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए फिर स्टार्ट करना बनाने के बाद अब मैं आपको इसमें स्लीव बताने वाली हूँ।
तो इतना
एक साइड की स्लीव मैंने बना के रखी हुई है, दूसरे साइड की स्लीव बनाऊंगी और ग्रिपिंग वाली स्लीव स्लीव मैंने इसमें बनाई है दो कलर में, जिससे इसका लुक काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। सो अलग से ना बना के मैंने यहीं से ऊपर से ही इसमें स्लीव को स्टार्ट किया है। आर्म होल जो है आपका इसके बीच वाला जो ये पार्ट है देखिएगा, ठीक है, यहाँ पे धागे को ऐड करना है। धागे को ऐड करने के बाद सेम ही प्लेस से डालेंगे, पहले एक चेन बना लेंगे और चेन बना के इसी प्लेस पे एक सिंगल crochet. तो ये हमारी पहली सिंगल crochet होगी। इसी चेन स्पेस से दूसरी सिंगल crochet बनाएंगे और इसी चेन स्पेस से तीसरी। टोटल तीन सिंगल crochet हमने बना ली है सेम प्लेस पे ही। उसके बाद तीन सिंगल ट्रिपल crochet बनी हुई है, तो एक, दो और तीन, तीन सिंगल crochet हमने तीनों में बना ली। उसके बाद ये वाला देखिएगा, ये जो आ, हमारा पैटर्न सब रोज बनी हुई है, एक दो तीन चार, इस तरह से देखिएगा सब एक एक रो बनी हुई है। तो हर रो में आपको ऐसे ही वर्क करना है। फर्स्ट रो में डालेंगे तीन सिंगल crochet बनाएंगे, as it is second row में डालेंगे और तीन सिंगल crochet बनाएंगे। थर्ड रो में डालेंगे तीन सिंगल crochet. तो हर रो में तीन सिंगल crochet बनानी है। बट उससे पहले आपको सिंग, आ, सबसे पहले क्या करना होगा, यहाँ पे जैसे हमने आ, छः बना ली है, उसके बाद सब में तीन तीन बनानी है, ठीक है। नौ के मल्टीपल में ही हमें सिंगल crochet बनानी है। तो यहाँ के छः काउंट करने के बाद आपको ऐसे काउंट कर लेना है सब में। छः ये हो गई, फिर तीन, फिर तीन, फिर तीन, फिर तीन, जितनी रोज है वो पूरी राउंड जितना है उतना आपको ऐसे ही तीन तीन करते हुए काउंट कर लेना है और लास्ट पर आ जाना है जहां से आपने स्टार्ट किया है, ठीक है। यहाँ तक ये वाली जो ट्रिपल crochet बनी हुई है इसमें भी तीन सिंगल crochet बनेगी। इसमें आपको देख लेना है कि आपकी पूरी नौ के मल्टीपल में सिंगल crochet बन रही है या नहीं बन रही है। अगर नहीं बन रही है तो जितनी भी कम पड़ रही हैं उनको आप बीच में थोड़ा बहुत बढ़ा लीजिए, बहुत ज़्यादा कम नहीं पड़ेंगी, दो या तीन ही कम पड़ेंगी। तो उसमें आपको कहीं भी किसी एक प्लेस पे जैसे चार सिंगल crochet कर लीजिए, फिर थोड़ी दूर पे सेंटर पे आके चार कर लीजिए, फिर थोड़ी दूर पे इधर आके चार कर लीजिए, तो उससे इस तरह से आपको तीन और बढ़ा लेनी है। तो पहले आप काउंटिंग कर लेंगे तो आप जब डिज़ाइन बनाना स्टार्ट करेंगे तो आपको बनाना ईजी हो जाएगा। बट अगर आप काउंटिंग नहीं करेंगे तो डिज़ाइन बनाने समय आपको एडजस्टमेंट में थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी। तो इसलिए पहले पूरा काउंट कर लें कि आपकी कितनी सिंगल crochet बनेंगी। नौ के मल्टीपल में ही वो सिंगल crochet होनी चाहिए। तो बनाना ऐसे ही है।
जितने भी रोज बनी है सब में आपको तीन सिंगल crochet बना लेनी है। फिर से देखिएगा ये नेक्स्ट रो आ गई। नेक्स्ट रो की जो ट्रिपल crochet है इसमें तीन सिंगल crochet बना लेंगे। और अब जैसे आपने काउंट कर लिया है, आपको कहीं बढ़ाना है तो आप एक इस पॉइंट पे भी बढ़ा सकते हैं। चार अगर इसमें नहीं बनाना चाहते तो एक जहाँ पे ज्वाइनिंग पॉइंट है ना, वहाँ भी आप एक सिंगल crochet बढ़ा सकते हैं। उसके बाद फिर आप तीन जस्ट नेक्स्ट वाली रो की ट्रिपल crochet या फिर चेन जो भी है आप उसमें बना लें। तो इस तरह से सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए इस राउंड को पूरा हमें ऐसे ही ओवर करना है। और वर्क के एंड में जहाँ से स्टार्ट किया है, जो फर्स्ट सिंगल crochet बनाई है, इसी में डालेंगे और अपने वर्क को स्लिप स्टिच से ऐड कर लेंगे। एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे, पहली डबल crochet हो गई, सेकंड वन में डालेंगे, दूसरी डबल crochet बनाएंगे, तीसरे में डालेंगे, तीसरी डबल crochet बनाएंगे, चौथी, पांचवी और छठी। तो इस तरह से छह सिंगल डबल crochet बना ली। एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे और इसके बाद एक, दो, तीन स्किप करेंगे, नेक्स्ट वन से फिर से छह डबल crochet बनाएंगे। तो जैसे हमने स्टार्टिंग नीचे के साइड में की थी ना, सेम वैसे ही हमें यहाँ पे स्टार्टिंग करनी है। स्लीव के लिए पहले छह डबल crochet बनानी है, फिर तीन चेन बनानी है, नीचे से तीन सिंगल crochet आपको स्किप करनी है और उसके बाद अगेन छह डबल crochet बना लेनी है। तो ये देखिए यहाँ मैंने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः बना ली। तीन चेन बना लेंगे, तीन चेन बना के एक, दो, तीन स्किप करेंगे और फोर्थ वन से अगेन छः डबल crochet. सेम प्रोसेस को रिपीट करेंगे, राउंड को ओवर करेंगे। वर्क के एंड में जहाँ से स्टार्ट किया है तो उसमें हमें सेम वैसे ही जैसे नीचे जोड़ते थे सेम वैसे ही हमें यहाँ भी जोड़ना है। मैंने यहाँ पे एक चेन बना ली है, थर्ड नंबर वाली चेन पे डालूंगी और इस तरह से एक डबल crochet बना लेनी है। ओके, एक, दो, तीन, चार, चार chain as a triple crochet, दो बार लूप लेंगे, एक ट्रिपल crochet बनाएंगे और दूसरी ट्रिपल crochet बनाएंगे। तो इधर हमें तीन ही बनानी है क्योंकि फिर घूम के आएंगे तब यहाँ की तीन बनाएंगे। सेम वैसे ही फिर से दूसरे वाले में जाएंगे और तीन ट्रिपल crochet, तीन चेन और तीन ट्रिपल crochet बनाएंगे। सो जैसे आपने बाकी के डिजाइन्स बनाई हैं, आ, पूरा sweater जैसे बना के रेडी किया है, सेम वैसे ही आपको इसमें बनाना है।
ओके, तो ये देखिए सेम प्रोसेस को ही रिपीट करेंगे और राउंड को पूरा ओवर करेंगे। के एंड में अगेन यहाँ पे चेन बनाएंगे और डबल crochet से थर्ड नंबर वाली चेन में इसे ऐड कर देंगे। ओके, और अब यहीं से या तो आप धागे को कट कर सकते हैं दूसरा धागा ऐड करने के लिए, क्योंकि हर दो रो के बाद हमने यहाँ पे धागे को चेंज किया है, या तो आप चाहें तो यहीं से कंटिन्यू कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे धागे को कट कर लूंगी और दूसरा धागा ऐड करूंगी। तो यहाँ मैंने दूसरा धागा ऐड कर लिया है। सेम इसी प्लेस से डिज़ाइन हमें सेम ही बनानी है, अभी दो रो भी हमें और सेम ही तरीके से बनानी है। एक, दो, तीन चेन और छः डबल क्रॉश, सॉरी पांच और डबल crochet, एक, दो, तीन, चार और पाँच, पांच डबल crochet, तीन चेन, नेक्स्ट वाला जो तीन चेन का स्पेस है इसमें छः डबल crochet. ओके, तो जैसे हमने डिज़ाइन बनाई है यहाँ पे सेम वैसे ही बनाना है। तो व्हाइट कलर से भी ये दोनों रो सेम ही बना लेनी है। चार रो हमें सेम वैसे ही बनानी है जैसे हमने डिज़ाइन बनाई है। छः डबल crochet, तीन डबल crochet, फिर छः डबल crochet के साथ, फिर तीन डबल crochet, तीन चेन और तीन डबल crochet के साथ। उसके बाद से फिर हमने यहाँ पे घटाना स्टार्ट किया है। तो पहले ये वाली भी रो मैं दोनों बना लेती हूँ व्हाइट कलर से, उसके बाद फिर मैं बताती हूँ आपको कि मैंने कैसे इसे घटाया। चार रो बन के रेडी हो गई है। अब पांचवी रो से मैं यहाँ पे घटाना स्टार्ट करूंगी। सेम वैसे ही मैंने वर्क को ऐड किया है और दूसरे थ्रेड को यहाँ पे ऐड कर लिया है। रो है जिसमें हमें छः डबल crochet बनानी है। एक, दो, तीन चेन बना लेंगे और तीन चेन के स्पेस पे तीन चेन के बाद पांच और डबल crochet, तो टोटल छः हो जाएंगी। तो यहाँ पे हमें छः डबल crochet ही बनानी है। तीन, चार, पाँच और छः, छः डबल crochet हो गई। तीन की जगह अब यहाँ पे हमें दो चेन कर देनी है। ओके, और फिर नेक्स्ट वाले में तीन डबल crochet, सॉरी छः डबल crochet बना लेनी है। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः और दो चेन। तो इस बार हमें दो चेन से वर्क करना है इस रो में भी, और जो इसके बाद वाली रो बनेगी उसमें भी। यहाँ भी हमने जब तीन ट्रिपल crochet, तीन चेन और तीन ट्रिपल crochet बनाई है, बट इसके बाद वाली रो में जब हम बनाएंगे राउंड में तो तीन ट्रिपल crochet, दो चेन और तीन ट्रिपल crochet के साथ वर्क करेंगे। सो सिर्फ हमें चेन घटानी है, दोनों में एक एक चेन घटा देनी है। एक चेन इसमें घटाएंगे तो सेम प्रोसेस को हम इसमें भी करेंगे दूसरी रो में। तो बस दो रो फिर से बना लेते हैं। छह डबल crochet, दो चेन यहाँ बनेगी और इसके बाद वाले में तीन ट्रिपल crochet, दो चेन बनेगी। ये देखिए यहाँ मैंने दो रो बना के रेडी कर ली है, सेम वैसे ही बनाई है, सिर्फ इसमें मैंने चेन को तीन की जगह दो कर दिया है।
इसके बाद अगेन आपको नेक्स्ट राउंड के लिए फिर से धागे को ऐड कर लेना है और यहाँ पे पहले हम तीन चेन बना लेंगे, एक, दो और तीन as a double crochet and same space पे पांच और डबल crochet बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। ओके, दो चेन है, इससे पहले राउंड में दो चेन की है तो दो चेन ही रखनी है। यहाँ पे हमने छः बनाई है, इस वाले पे हमें चार डबल crochet बनानी है। जब सेकंड बार में बनाएंगे, सेकंड टाइम में, तो चार डबल crochet बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, चेन दो ही रहेगी। थर्ड वन में छः डबल crochet बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, फिर से दो चेन और फोर्थ वन में चार डबल crochet बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, फिर से दो चेन। सो एक बार हमें दो डबल, छः डबल crochet बनानी है, एक बार चार, फिर एक बार छः, एक बार चार डबल crochet बनाते हुए इस राउंड को ओवर करना है। वर्क के एंड में सेम वैसे ही थर्ड नंबर वाली चेन में डालेंगे और अपने वर्क को यहाँ पे ऐड कर लेंगे। एक, दो, तीन, चार, चार चेन बनाएंगे, दो बार लूप लेंगे, एक और दो, तीन ट्रिपल crochet हो गई। तो फर्स्ट वन में हमें बनानी है तीन ट्रिपल crochet, दो चेन और तीन ट्रिपल crochet. सेकंड वन में बनानी है दो ट्रिपल crochet, तो यहाँ पे हमें बना लेंगे एक और दो ट्रिपल crochet, दो चेन, सेम प्लेस से दो ट्रिपल crochet. ओके, नेक्स्ट दो चेन के स्पेस में तीन ट्रिपल crochet, दो चेन और तीन ट्रिपल crochet, दो और तीन, दो चेन, तीन ट्रिपल crochet. तो एक बार हमें तीन ट्रिपल crochet बनानी है, एक बार दो बनानी है, फिर एक बार तीन बनानी है, फिर दो बनानी है और इसके बाद सेम ऐसे ही दो राउंड हमें और बनाने हैं, जिसमें आ, जब ये वाला राउंड बना लेंगे तो फिर कलर चेंज करेंगे, अगेन सेम ऐसे ही बनाएंगे, जिसमें एक बार छः और एक बार चार बनानी है, फिर एक बार छः, एक बार चार बनानी है, बीच में दो चेन ही रहेगा। और उसके बाद वाले राउंड में जब ट्रिपल crochet वाला राउंड आएगा तो एक बार तीन ट्रिपल crochet से वर्क करेंगे, एक बार दो ट्रिपल crochet से। तो एक, ये दूसरा राउंड है, तीसरा और चौथा, टोटल चार राउंड बनने हैं। एक राउंड बना चुके हैं, दूसरा बना रहे हैं, तीसरा सेम ऐसे ही बनेगा जैसे हमने यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ये राउंड नंबर सेवन है। तो राउंड नंबर सेवन की तरह ही राउंड नंबर नाइन बनेगा और राउंड नंबर एट की तरह राउंड नंबर टेन बनेगा। तो मैं बना लेती हूँ सारे राउंड, फिर आपके आगे बता
इस तरह से मैंने चार राउंड बना के रेडी कर लिए हैं। दस राउंड कंप्लीट हो चुके हैं मेरे, दो, चार, छः, आठ, दस। अब राउंड नंबर इलेवन के लिए हमें क्या करना है, सब में चार डबल crochet बनानी है। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा हमें घटाते जाना है। अगर आप इससे बड़ा साइज़ बना रहे हैं तो आप छः छः राउंड में भी रिपीट कर सकते हैं सेम ही प्रोसेस को। तो जैसे मैंने चार दो राउंड एक जैसे बनाए हैं, फिर दो ये वाले एक जैसे बनाए हैं। आ, दो राउंड में एक डिज़ाइन पूरी होती है तो आ, ये समझ लीजिए कि दो डिज़ाइन मैंने एक जैसी बनाई है, फिर दो डिज़ाइन एक जैसी बनाऊंगी, फिर दो डिज़ाइन एक जैसी बनाऊंगी। आप चाहें तो तीन तीन डिज़ाइन भी कर सकते हैं, जिससे कि स्लीव जो होगी आपकी थोड़ी लंबी हो जाएगी। चार डबल crochet, दो चेन, नेक्स्ट वाले में भी चार डबल crochet. तो इस बार आपको एक बार छः और एक बार चार ना बना के सब में चार डबल crochet, दो चेन और चार डबल crochet ही बनानी है। और इसके नेक्स्ट वाले राउंड में आपको सब में दो दो डबल crochet बनानी। देखिए इसमें भी मैंने दो ट्रिपल crochet बनाई, फिर दो चेन, दो ट्रिपल crochet, दो ट्रिपल crochet, दो चेन, दो ट्रिपल crochet, इस तरह से बनानी है। राउंड नंबर इलेवन है ये, round number eleven, round number twelve, round number thirteen और फोर्टीन, ये चारों एक जैसे बना के रेडी करना है। मीन्स चार डबल crochet में ये बनेगा, ये बनेगा दो ट्रिपल crochet, दो चेन और दो ट्रिपल crochet में। उसके बाद वाला फिर से चार डबल crochet में बनेगा और उसके बाद वाला दो ट्रिपल crochet, दो चेन और दो ट्रिपल crochet से। तो ये चारों राउंड भी मैं बना लेती हूँ, फिर एंड में बताऊंगी आपको कि एंड में मैंने क्या किया है। देखिएगा यहाँ मैंने इसमें पूरा बना के रेडी कर लिया है, सेम वैसे ही जैसे आपको बताया था, दो डबल crochet, दो चेन और दो डबल crochet के साथ। अब मैं इसमें लास्ट में बनाऊंगी, लास्ट वाली डिज़ाइन बनाने वाली हूँ। अब उसमें कैसे बनाना है आपको, एक दो तीन, सेम वैसे ही चार डबल crochet बनाएंगे और यहाँ पे एक चेन का स्पेस देंगे। ठीक है, अब, अब हमने दो चेन से एक चेन कर दी है, तो चेन यहाँ पे अब कम हो चुकी है, बाकी का वर्क वैसे ही रहना है, सिर्फ हमने चेन कम की है। सो चार डबल crochet और एक चेन के साथ हमें इसमें वर्क करना है। सो ये पूरा जो राउंड होगा वो चार डबल crochet एक चेन के साथ होगा और इसके बाद वाला जो राउंड होगा ये देखिएगा, इसमें हमें बना लेना है दो डबल crochet, एक चेन, सॉरी दो ट्रिपल crochet, एक चेन और दो ट्रिपल crochet. तो ट्रिपल crochet इसमें दो दो ही बनेंगी, बट बीच में सिर्फ दो की जगह, जैसे इसमें हमने दो चेन बनाई थी, यहाँ पे एक चेन हो जाएगी। सो दो ट्रिपल crochet, एक चेन और दो ट्रिपल crochet यहाँ बनेगी, यहाँ बनेगी चार डबल crochet और एक चेन। सो मैं दोनों राउंड बना लेती हूँ, फिर आपको लास्ट वाला बॉर्डर बताती हूँ। इस तरह से मैंने ये राउंड भी बना के रेडी कर लिया है। और एंड में आपको क्या करना है, सेम वैसे ही एक चेन के स्पेस में यहाँ पे धागे को ऐड करेंगे, एक चेन बनाएंगे, सेम इसी प्लेस पे डाल के एक सिंगल crochet, इसी चेन स्पेस में एक और सिंगल crochet. ओके, एक चेन में हमने दो सिंगल crochet बनाई है। अब इन दो पैटर्न्स के बीच में यहाँ पे जो स्पेस है यहाँ बना लेनी है एक सिंगल crochet, फिर से एक चेन का जो स्पेस है ट्रिपल crochet के बीच में उसमें बना लेनी है दो सिंगल crochet और दोनों पैटर्न के बीच में एक single crochet, again chain space में दो सिंगल crochet. तो ये देखिए इस तरह से बनाना है। एक बार सिंगल crochet में बनानी है दो, सॉरी चेन स्पेस में दो सिंगल crochet, फिर दो पैटर्न के बीच में एक सिंगल crochet, फिर से दो, फिर से एक, इस तरह से बनाएंगे, पूरे राउंड को ओवर करेंगे। वर्क के एंड में जहां से स्टार्ट किया है फर्स्ट सिंगल crochet इसी में डालेंगे और अपने वर्क को ऐड कर लेंगे स्लिप स्टिच से। फिर से एक चेन, सेम इसी फर्स्ट सिंगल crochet में डालेंगे, एक सिंगल crochet बना लेंगे। नेक्स्ट वाली जो सिंगल crochet है उसमें एक सिंगल crochet, उसके बाद वाली में भी सिंगल crochet. तो जितनी भी सिंगल crochet बनी हुई है सब में आपको एक एक सिंगल crochet बना लेनी है और इस तरह से करते हुए टोटल पाँच से छः रोज़ आप राउंड बना के रेडी करने हैं। थोड़ा सा चौड़ा हो जाए, जितना भी आपको रखना है स्पेस उतना बना लेंगे इसमें। उसके बाद फिर एक लास्ट राउंड और बचेगा तो मैं बना लेती हूँ पूरा, फिर आपको आगे बता। यहाँ मैंने पांच पूरी रोज़ बना के रेडी कर ली है और अब लास्ट रो बनानी है। लास्ट रो के लिए अब देखिएगा क्या करेंगे, हमें बैकवर्ड करना है, पीछे हमेशा इस तरह से डालते हैं ना, तो इस तरह से ना डाल के जस्ट पीछे वाले में डालेंगे, जो सिंगल crochet है इसमें डालेंगे, लूप लेंगे और इसे निकाल देंगे। ओके, फिर इसके बाद वाली सिंगल crochet में डालेंगे, लूप लेंगे और निकाल देंगे। अगेन इसके बाद वाली जो है बहुत सिंपल है, ये पीछे वाली जो जस्ट इसके पीछे वाली जो सिंगल crochet है इसमें डाल के लूप को निकालना है और दोनों लूप को ओवर कर देना है। उसके बाद फिर नेक्स्ट वाला जो होगा उसमें डाल के लूप लेंगे और निकाल देंगे। तो सेम प्रोसेस है, आ, वैसे ही ऐसे ही आपको पूरे में करना है। तो इससे क्या होगा ना, थोड़ा सा मोटा आगे का जो आपका बॉर्डर है थोड़ा सा मोटा बन के रेडी होगा। तो ये सिंगल crochet के बॉर्डर सिर्फ आप सिंगल crochet बना के छोड़ देंगे तो वो मुड़ जाते हैं, मीन्स ऐसे टर्न हो जाते हैं। बट इस तरह से ये देखने में भी खूबसूरत लगता है, ग्रिपिंग भी अच्छी होती है और बिल्कुल परफेक्ट बन के रेडी होता है, एकदम रेडीमेड स्टाइल में। तो इस तरह से बनाएंगे और पूरी स्लीव को कंप्लीट करेंगे।
इस तरह से
स्लीव बन के रेडी है और जैसे आपने एक तरफ की स्लीव बनानी है वैसे ही दूसरी तरफ की भी स्लीव बना, बना के रेडी करनी है। और अब इसका नेक बना लेते हैं। नेक बनाने के लिए ये शोल्डर पार्ट में देखिएगा इस जगह पे जहाँ पे ज्वाइन किया है आपने, इसी के इधर जो डबल crochet बनी हुई है यहाँ पे धागे को ऐड, सेम इसी प्लेस पे एक चेन बना के एक सिंगल crochet, इसी डबल crochet में एक और सिंगल crochet बना लेंगे। अब यहाँ पे तीन सिंगल, डबल crochet आपको दिख रही होगी, तो इन तीनों में एक एक सिंगल crochet बनाएंगे, एक, दो और तीन। एक सिंगल crochet चेन स्पेस में बना लेंगे और फिर से तीनों में एक एक सिंगल crochet बनाएंगे, एक, दो और तीन। अगेन एक, दो और तीनों में एक एक बना लेंगे, एक बना लेंगे चेन स्पेस में। सेम प्रोसेस को रिपीट करेंगे और पीछे वाला जितना बैक पार्ट है हमारा इसे ऐसे ही कंप्लीट करेंगे। बैक पार्ट में जितना भी बनाना है सेम ऐसे ही बना के रेडी करेंगे। तो पूरे में बना के रेडी कर लिया और अब हमें फ्रंट वाले हिस्से का बनाना है। तो यहाँ पे इस तरह से देखिएगा पैटर्न्स बने हुए हैं, रोज बनी हुई है। तो फर्स्ट रो में डालेंगे एक, दो सिंगल crochet बनाएंगे, एक single crochet just joining point में, फिर से दो सिंगल crochet जो रो है उसमें बनाएंगे और एक ज्वाइनिंग पॉइंट पे बनाएंगे, दो अगेन बनाएंगे डबल crochet में रो पर और एक ज्वाइनिंग पॉइंट पे बनाएंगे। सेम प्रोसेस को ही रिपीट करेंगे और ये आगे वाला जो सेक्शन है यहाँ तक जहाँ पे हमने घटाया है, ठीक है, यहाँ तक ऐसे ही बना के रेडी करेंगे। तो इतना बना के रेडी कर लिया। और अब यहाँ पे देखिएगा जहाँ पे कट है हल्का सा, जहाँ से हमने घटाना स्टार्ट किया है, इस पॉइंट पे डालेंगे और यहाँ एक डबल crochet बना के रेडी करेंगे। ओके, इसके बाद एक हाफ डबल crochet बनाएंगे। हाफ डबल crochet के बाद अब यहाँ पे जो तीन सिंगल डबल crochet आपको दिख रही है, देखिएगा तीन डबल crochet बनी हुई है, तीनों में एक एक सिंगल crochet, उसके बाद और भी तीन है तो इन तीनों में भी एक एक सिंगल crochet बनाएंगे, एक सिंगल crochet बना लेंगे जस्ट चेन में, फिर से तीनों बन, तीन पे तीन है तो तीनों में एक एक बना लेंगे, इधर भी जो तीन है, जो जहाँ तीन ट्रिपल crochet बनी हुई है उसमें एक एक सिंगल crochet ही बनानी है और जो चेन स्पेस है उसमें एक बना लेनी है। ठीक है, फिर से अब यहाँ पे इधर वाले साइड में आ गए हैं जहाँ पे कट है, तो पहले इसमें बना लेंगे हाफ डबल crochet, फिर बनाएंगे एक डबल crochet और इसके बाद जो रोज़ है सेम जैसे उधर किया था रोज़ में वैसे ही करना है। दो सिंगल crochet बनाएंगे, एक ज्वाइनिंग पॉइंट पे बनाएंगे। अगेन नेक्स्ट रो में दो सिंगल crochet, एक सिंगल crochet ज्वाइनिंग पॉइंट पे। अगेन रो में दो सिंगल crochet, एक बना लेंगे ज्वाइनिंग पॉइंट पे। फिर से रो में दो सिंगल crochet, एक ज्वाइनिंग पॉइंट पे, दो सिंगल crochet रो में बनाएंगे और इसके बाद जहाँ से स्टार्ट किया है वहीं पे इसे ऐड कर देंगे। तो ये देखिए, ये हमारा गला बनके इतना रेडी हो चुका है। सो, अगर आप इसमें एक राउंड अगर और बनाना चाहते हैं सिंगल crochet का तो इसी में बना सकते हैं, या तो अगर आपको प्रॉपर लग रहा है तो लास्ट राउंड इसी में बना लेंगे। तो मैं इस अब इसमें कोई राउंड नहीं बनाऊंगी, सिर्फ इसका फाइनल राउंड बनाऊंगी अब इसमें। तो फाइनल राउंड के लिए आपको क्या करना है, एक दो, दो चेन बनानी है, सेम इसी प्लेस पे डालना है एक डबल crochet और दो डबल crochet. ठीक है, उसके बाद फिर एक दो स्किप करेंगे, थर्ड वन में सिंगल crochet से ऐड करेंगे। अगेन दो चेन बनाएंगे, जहां ऐड किया है उसी सिंगल crochet में डालेंगे, फिर से दो डबल crochet बना लेंगे, दो डबल crochet को स्किप करेंगे इसके बाद की और थर्ड वन में इसे ऐड कर देंगे। एक दो स्किप करके तीसरी वाली में ऐड करेंगे, फिर से एक दो चेन बनाएंगे, सेम स्पेस पे डालेंगे, दो डबल crochet बनाएंगे, दो स्किप करेंगे और थर्ड वन में इसे ऐड कर देंगे। तो इस तरह का पैटर्न हमारा नेक में बन के रेडी होगा। ओके, सेम प्रोसेस को रिपीट करके पूरे नेक को ऐसे ही कवर करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से ये पूरा नेक पार्ट बन के रेडी है और बहुत प्रॉपर नेक बन के रेडी हुआ है। अब नीचे भी सेम पैटर्न जो हमने यहाँ पे बनाया है ना, इसी सेम पैटर्न को हमें नीचे बना लेना है जिससे थोड़ा सा फिनिशिंग लुक आ जाए। सो, धागे को ऐड कर लीजिए किसी भी एक चेन में, एक चेन बनाएंगे, सेम इसी प्लेस से डालेंगे एक, फिर से इसी स्पेस से डालेंगे, दो और सेम स्पेस से डालेंगे, तीन। टोटल तीन डबल crochet यहाँ पे बनाई है। एक, दो, तीन स्किप करेंगे और फोर्थ वन में इसे ऐड कर देंगे। अगर फोर्थ वन में आपको दूरी ज़्यादा लग रही है तो आप थर्ड में भी इसे ऐड कर सकते हैं। सो सुटेबल प्लेस में आप इस तरह से आप इसे रखिए और जहाँ पे भी आपको प्रॉपर स्पेस लग रहा है कि यहाँ पे ऐड हो सकता है तो उस जगह पे इसे ऐड कर दीजिए। फिर से सेम प्लेस पे दो चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन डबल crochet. अगेन इसे ऐसे करके देखेंगे, जहाँ ऐड हो रहा है वहाँ ऐड कर देंगे। सो ये हमारा नीचे का पार्ट हो जाएगा। सेम ऐसे ही इसे बनाएंगे और इसको बनाने के बाद हमारा पूरा का पूरा टॉप बनके कंप्लीट हो जाएगा। तो मैं बना लेती हूँ, फिर पूरा आपको ओवरऑल लुक दिखा देती हूँ।
इस तरह से मैंने नीचे का भी पूरा सेक्शन बना के रेडी कर लिया है और अब आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। यहाँ मैंने कुछ मोतियों को भी लगा लिया है। ये मोतियाँ ऊपर से सिली हैं तो वो आपकी चॉइस है कि आप इसमें लगाना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं या फिर नहीं बनाना चाहते हैं। मैं थोड़ा पार्टी वेयर लुक देना चाह रही थी इसलिए मैंने इसे बनाया है। सो आई होप फ्रेंड्स आपको ये पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मैं मिलूंगी कुछ नए आइडियाज़ के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye, thank you and have a nice day.